हेलो फ्रेंड्स, Kajal's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Moong dal bhajiya. भजिया यानी कि पकोड़े। मुंबई में जो है पकोड़ों को भजिया कहा जाता है और यह जो पकोड़े हैं बनाने में बहुत ही आसान है। अगर आपके घर में आलू, प्याज, बेसन कुछ भी नहीं है तो आप ये रेसिपी आसानी से बना सकते हैं। और चलो हम इसकी रेसिपी की ओर आगे बढ़ते हैं। Moong dal bhajiya बनाने के लिए हमने यहाँ पे मूंग दाल को जो है आधा कप मूंग दाल थी, हमने जो है इसे चार पाँच घंटे के लिए भिगो दिया था और यह जो है सॉफ्ट हो गई है, आसानी से टूट रही है। और अभी हम यहाँ पे एक मिक्सर जार लेंगे और जार में हमने जो है दाल को डाल देना है। हमने यहाँ पे ध्यान रखना है, हमने इसमें जो है थोड़ा सा भी पानी ऐड नहीं करना है, सिर्फ दाल लेनी है और दाल इसमें डाल देनी है। हमने यहाँ पे दाल ले ली है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर यानी कि अदरक, ये मैंने वन टीस्पून ली है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिली, ये मैंने एक ही ली है, अगर आप ज़्यादा खाते हो तो आप दो भी ऐड कर सकते हैं। और अभी हमने जो है इसे जो है पीस लेना है अच्छे से। हमने यहाँ पे दाल को अच्छे से पीस लिया है। अभी हम यहाँ पे एक बॉल लेंगे और बॉल में हम जो है दाल के मिक्सचर को निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, यह जो भजिया है इसके लिए हमें जो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स चाहिए और जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हमारे घर में आसानी से मिल जाते हैं और बहुत ही tasty और बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। अभी हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। यहाँ पे मैं ले रही हूँ नमक हाफ टी स्पून, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें हम डाल रहे हैं रेड चिली पाउडर, लाल मिर्च हाफ टी स्पून। अभी हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला, ये भी मैंने हाफ टी स्पून ले लिया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे कोरिएंडर लीव्स, ये मैंने जो है वन टेबल स्पून ले लिया है, अच्छे से वॉश कर लिया था। अभी हम इसमें ऐड करेंगे onion. यहाँ पे फ्रेंड्स onion जो है ऑप्शनल है, यहाँ पे मैंने एक onion लिया है, अगर आप इसे स्किप करना चाहते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और इसके बिना भी हमारी जो भजिया है बहुत ही tasty बनती है। हमारा यहाँ पे जो मिक्सचर है अच्छे से रेडी हो चुका है। अभी हम भजिया के साथ सर्व करने वाली चटनी रेडी करते हैं। यहाँ पे मैंने जार ले लिया है, इसमें हम ऐड कर रहे हैं टोमेटोज़। यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं। इसमें हम ऐड कर रहे हैं धनिया और थोड़ा सा हमने धनिया लिया है। इसमें हम ऐड करें चार ग्रीन चिलीज़। अभी हम इसमें ऐड करेंगे कैश्यूज़ यानी कि काजू है, चार पांच ले लिए हैं। अभी हम इसमें ऐड करेंगे नमक हाफ टी स्पून है। हमने इसे जो है अच्छे से दरदरा पीस लेना है और हमारी जो चटनी है वो रेडी हो जाएगी। हमारी चटनी रेडी है। हमने यहाँ पे ऑयल को पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। हमने इस तरह से जो है स्पून के साथ जो है थोड़ा थोड़ा मिक्सचर डालते जाना है और इसे जो है हमने पका लेना है। हमने यहाँ पे ध्यान रखना है फ्लेम को ज़्यादा हाई नहीं रखना है और आप चाहें तो हाथ के साथ भी इसे थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लेके आसानी से बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे इस बात का ध्यान रखना है, हमारे जो एक टाइम पे जितनी भजिया बनती है मतलब उतना ही हमने इसमें मिक्सचर डालकर भजिया को बनाना है। एक साथ जो है इसे ओवरलोड नहीं करना है।
इससे हमारी भजिया जो है आसानी से और अच्छे से पक जाती है। और यह जो हमारी भजिया है आप देख ही रहे हैं कितने कम इंग्रेडिएंट से हमने जो है इसे बनाया है। यह जो हमारी भजिया है अक्सा बीच की मुंबई में फेमस भजिया है, बहुत ही tasty बनती है। इसे जो है इस चटनी के साथ ही सर्व किया जाता है। आप इसे आसानी से घर में बना सकते हैं। आप देख रहे हैं किस तरह से हमारी जो भजिया का कलर है ये चेंज हो रहा है। हमने जो है इसे एक साइड से पक जाने पर दूसरी साइड इसे पलटते रहना है ताकि ये दूसरी साइड से भी आसानी से पक जाए। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ध्यान रखना है, अगर हम अपने बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हम यहाँ पे ग्रीन चिली जो है उसे स्किप आसानी से कर सकते हैं। हमारी यहाँ पे भजिया बनकर बिल्कुल तैयार है। अभी हम इसे निकाल लेंगे। हमने जो है इसे निकाल लेना है, थोड़ा सा ठंडा होने देना है। अभी हम इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे यहाँ पे चाट मसाला और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम जो है टोमेटो सॉस के साथ और जो चटनी हमने बनाई थी उसके साथ सर्व कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आपको यह रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप like करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.